Very excited to be back on the Vastological show और सभी लिसनर्स को मेरा प्यार भरा नमस्कार। एंड uh, जैसे कि हम सबको याद होगा लास्ट एपिसोड में भी हमने living rooms यानी कि drawing rooms की बात करी थी और इस एपिसोड में हम उस डिस्कशन uh, को आगे कंटिन्यू करेंगे और मैं आपको बताऊंगी कि वास्तु के अनुसार आपके living room में, आपके drawing-room में और क्या-क्या होना चाहिए, कैसे आपको अपने वास्तु को बैलेंस करना चाहिए। तो निकी, जैसा कि आपने पूछा कि colours जो हैं वो कितने इंपॉर्टेंट हैं। वेल, हमारे living room में colours की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है और अगर हम वास्तु मा, की माने, Vastushastra की माने तो drawing-room में, living room में हमेशा पेस्टल और सूदिंग colours होने चाहिए। बहुत ज़्यादा जो जारिंग colours होते हैं या लाउड colours होते हैं वो हमको जो है अपने living room में देना अवॉइड करना चाहिए या फिर उनको थोड़ा सा कंट्रोल्ड मात्रा में एक हाईलाइट क्रिएट करने के लिए देना चाहिए। क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि वास्तु में कि अगर हम बहुत ज़्यादा ब्राइट colours यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा जारिंग colours यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा रेड एंड ब्लैक यूज़ करते हैं, तो वो अगर राइट जोन में आपका drawing-room नहीं है तो वो जो colours हैं वो क्लैशिंग हो सकते हैं। इस तरह के जो colours होते हैं, लाउड colours होते हैं, वो हमेशा जोन स्पेसिफिक होने चाहिए। जैसे कि अगर रेड यूज करना चाह रहे हैं तो you have to be sure that your drawing room और living room is coming in the south east and not in the north. तो colours की जो है बहुत इंपॉर्टेंस है और जैसा मैंने पहले भी कहा, सबसे बढ़िया यही है कि हम अपने drawing-room और living rooms को पेस्टल और न्यूट्रल colours में रखें, जैसे आइवरी वाइट, क्रीमिश और कहीं-कहीं हाईलाइटर्स की तरह हम जोन कंड्यूसिव colours ऐड करें।